मारूती सुजुकी इंडिया ने एरेना डेलर्सी पर मिलने वाली नव मौडल की कीमतों में इजाफा कर दिया है अब इन कार को खरीदने के लिए 21,000 रुपए तक जादा खर्च करने होंगे कमपनी ने जिन जिन मौडलों की कीमत में इजाफा किया है उसमें सबसे सस्ती अल्टो से लेकर अल्टो के टैन एस्प्रेसो सिलेरियो वेगन आर स्विफ्ट डिजायर नहीं अवेली ब्रेजा और आर्टी का भी सामिल है कमपनी ने दिसंबर 2022 में ही अपनी कीमेतों को बढ़ाने का एलान कर दिया था वहीं 15 जनवरी तक कमपनी का मौडल्स पर सांदार ओफर दे रही है मारूती ने किस मौडल पर कितने रुपए तक काई जाफा किया है चलिए हम आपको बताते हैं मारूती की सबसे सस्ती कार अल्टो को खरीदेना आप 15,000 रुपए तक महंगा हो गया है अभी इस कार की सुरुवाती एक्स सूरूम कीमत 3.39 लाख रुपए है जबकि इसके टॉप मौडल की कीमत 5.02 लाख रुपए है जबकि इसके टॉप मौडल की कीमत 4.02 लाख रुपए है जबकि इसके टॉप मौडल की कीमत 6.01 लाख रुपए है यानि अब आपको 10,000 रुपए ज़्यादा खर्च करने होंगे मारूती की सिलेरियो को खरीदना अब 21,000 रुपए तक महंगा हो गया है अभी इसकार की सुरुवाती एक्सो सोरुम कीमत 5.02 लाख रुपए है जबकि इसके टॉप मौडल की कीमत 7.02 लाख रुपए है जयानि अब आपको 21,000 रुपए ज़्यादा खर्च करने होंगे मारूती की टॉप सेलिंग और 2022 की नमबर वन कार वेगानार को खरीदना अब 21,900 रुपए तक महंगा हो गया है अभी इस कार की सुरुवाती एक्सोरूम कीमत 5.47 लाख रुपए है जबकि इसके टॉप मौडल की कीमत 7.19 लाख रुपए है जबकि इसके टॉप मौडल की कीमत 8.84 लाख रुपए है यानि अब आपको 21,000 रुपए ज़्यादा खर्श करने होंगे मारूती की डिजार को खरीदना अब 20,000 रुपए तक महंगा हो गया है अभी इस कार की सुरुवाती एक्ससोरों कीमत 6.2-3 लाख रुपा है जबकि इसके टॉप मॉडल की कीमत 9.1-7 लाख रुपा है जैनि अब आपको 20,000 रुपा तक जादा खर्च करने होंगे मारूती की नई नवेली ब्रेजा को खरीदना अब 8,000 रुपा तक महेंगा हो गया है अभी इस कार की सुरुवाती एक्ससोरों कीमत 7.9-9 लाख रुपा है जबकि इसके टॉप मॉडल की कीमत 13.9-6 लाख रुपा है यानि अब आपको 8,000 रुपा तक जादा खर्च करने होंगे मारूती की अर्टीगा को खरीदना 8,000 रुपा तक महेंगा हो गया है अभी इस कार की सुरुवाती एक्ससोरों कीमत 8.4-1 लाख रुपा है जबकि इसके टॉप मॉडल की कीमत 12.7-9 लाख रुपा है यानि अब आपको 8,000 रुपा जादा खर्च करने होंगे